So hello my beautiful souls, welcome to my channel People Tarot. So guys, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे हो और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। So guys, good morning everyone. So guys, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ आपकी लाइफ में कौन सी खुशियाँ आने वाली हों कि क्या अट्रैक्ट कर रहे हो आप आने वाले टाइम में, कौन सी ब्लेसिंग्स, कौन सी हैप्पीनेस आपकी लाइफ में आ सकती है आने वाले टाइम में। सो, आपके सामने है पाइल्स, ओके, आपके नेम के इनिशियल्स हैं। सो, आपको दिख रहे हैं आपके नेम के इनिशियल्स, अगर इनमें से हैं गाइस तो आप फर्स्ट पाइल पिक कर लीजिएगा, ओके। एंड ऑल्सो अगर लव बिगिंस कार्ड आप इंट्यूटिवली पिक करना चाहते हो तो गाइस आपके लिए है फर्स्ट पाइल। मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ फर्स्ट पाइल का, ठीक है। सो, आप इसको पिक कर सकते हो guys, okay. And second pile के लिए गाइज अगर आपके नेम के इनिशियल्स इनमें से हैं आप देख रहे हो। एंड ऑल्सो गाइज आप ट्रियम कार्ड को पिक करना चाहते हो इंट्यूटिवली, सो आप सेकंड पाइल पिक कर लीजिएगा। एंड ऐसे ही गाइज आपके सामने दोनों ही पाइल्स हैं, आपको आपके विषय आपको इंट्यूटिवली पिक करना है तो आप दोनों में से कोई भी ले सकते हो, ठीक है। एंड अदरवाइज गाइज आप दोनों में से कोई भी ले सकते हो, ठीक है। आपके इनिशियल्स भी हैं, टाइम्स टाइम्स गाइज डिस्क्रिप्शन में रहेंगी, ओके। एंड ऑल्सो अगर आप इंस्टाग्राम पे नहीं हो तो वहाँ पे फॉलो कर सकते हो। अगर आपको कोई अपने लिए पर्सनल रीडिंग बुक करवानी है तो आप वहाँ पे गाइस मुझे डीएम कर सकते हो, ओके। सो मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगी जब भी मैं फ्री होंगी। एंड अगर गाइस आप लोग वहाँ पे नहीं हो तो कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हो, ओके। एंड ऑल्सो गाइस ये भी है कि अगर आपको रीडिंग लेनी है वहाँ पे डीएम करना, आ, अगर एंड ऑल्सो यहाँ पे नोटिफिकेशंस ऑन रखना गाइज, अगर आप यहाँ पे अपना कमेंट करते हो ना, ठीक है। सो ऑफ कोर्स मैं आपको रिप्लाई दूंगी आपके विषय आपको लेनी है या नहीं, ओके। सो यहाँ पे भी प्राइजेस शो कर रहे होंगे, किसी किसी रीडिंग में मैं करती हूँ या नहीं, ठीक है, वो कभी कभी भूल जाता है इंसान, ठीक है। So of course guys first pile है, देख लेते हैं आपकी लाइफ में कौन सी खुशियाँ आने वाली हैं, क्या अट्रैक्ट कर रहे हो गाइज आप अपनी लाइफ में आने वाले टाइम में, ओके। सो अगर आपके नेम के इनिशियल्स ये हैं गाइज और ऑल्सो लव बिगिंस कार्ड को पिक किया है गाइज आपने, तो आपके लिए देख लेते हैं रीडिंग में क्या आता है। So first pile love begins है आपके लिए, एस ऑफ कप्स का कार्ड है ये। आपकी लव लाइफ में न्यू बिगिनिंग्स आते हुए दिख रही हैं, ठीक है। अगर आपकी लाइफ लव लाइफ बहुत अच्छी नहीं चल रही थी अभी तक, बट गाइज आने वाले टाइम में बहुत अच्छी गाइज लव लाइफ आपकी चलने वाली है। लाइक न्यू जो ये फुल मून जाने वाला है ना, लूनर लूनर एक्लिप्स है गाइज, तो वहाँ पे इसकी वजह से भी हो सकता है कि आपकी लव लाइफ में चेंज आए, ठीक है। वीनस क्या होता है हमारी लव लाइफ, ठीक है। सो आपका वीनस में भी कोई ना कोई चेंज आया होगा, ओके।
बाकी जुपिटर तो गाइज, अ, मेष राशि में ही बैठे हैं, ठीक है। एंड ऑल्सो मरकरी रेट्रोग्रेड चल रहा है, तो गाइज जो भी मेरे माइंड में, अ, लाइक कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं ना, बोल नहीं पाते हम, ज़्यादातर नहीं होता, बट यस कभी-कभी हो जाता है। तो गाइज वो मरकरी रेट्रोग्रेड 21 मई तक है, तो उसकी वजह से ही हो रहा है ये, ओके। एंड यहाँ पे गाइस लव बिगिंस है, ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में न्यू लव अट्रैक्ट होता हुआ दिख रहा है, या गाइस आपकी लव लाइफ में न्यू बिगनिंग्स होते हुए दिख रही हैं, ओके। सो यहाँ पे गाइस 1 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ओके। अ, एक नंबर 19, 28, अ, सॉरी यस 28 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, and 1 number is also important for you. एक, एक, एक नंबर गाइस सन का भी होता है, सूर्य का भी होता है, तो आपकी लाइफ में नेम फेम भी लव के थ्रू आता हुआ दिख रहा है, ठीक है। सो, ऐसा कुछ हो सकता है आपकी लाइफ में कि आपकी लव लाइफ में, अ, आपके नेम फेम आपको मिले। सो, यहाँ से गाइज आज हम देखेंगे, ये टैरो यूज़ करेंगे, ओके। यहाँ पे भी सीरियस, सीरियसली सन कार्ड ही है गाइज, यहाँ पे बॉटम से, वाओ सो अमेजिंग। सो यहाँ पे सन आ चुका है, पहले ही आपकी रीडिंग में दिख गया। सो ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में, अ, कोई ना कोई खुशियाँ आते हुए दिख रही हैं, ठीक है। न्यू लव, न्यू बिगनिंग्स आते हुए दिख रही हैं आपकी लाइफ में, न्यू बिगनिंग्स आप अट्रैक्ट करते हुए दिख रहे हो, ओके। सो गाइज जो भी आएगा ये रीडिंग में जनरल रीडिंग है, so keep an open mind, okay. So आपसे रेजोनेट हो भी, जितना रेजोनेट होती है उतना ही रखिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। और लोग भी देखते हैं, कुछ पार्ट किसी से रेजोनेट हुआ, कुछ पार्ट किसी से रेजोनेट होगा, ओके। सो यहाँ पे father of, father of cups, king of cups का कार्ड है, okay. Two of swords, two of pentacles, wow, two two की सिचुएशन दिख रही है यहाँ पे, टू टू। एंड अगर 2 नंबर आपको पता हो तो ऑफ कोर्स, uh, टू ऑफ कप्स भी, जहाँ पे आप, जहाँ तक आपको पता हो कि लव रिलेशनशिप के लिए ही देखा जाता है। So 2 number love and harmony के लिए होता है, एंजल नंबर 222 भी होगी। एंड 8 ऑफ कप्स है यहाँ पे, डॉटर ऑफ वॉन्ड्स है, लाइक पेज ऑफ वॉन्ड्स है ये, okay. Daughter means page, okay. So many cards guys, जो आया है ये ले लेते हैं, ठीक है। एक कार्ड आया है यहाँ से, डॉटर ऑफ पेंटिकल्स, ओके। एक और कार्ड आया, wheel of fortune, and last one is four of wands. See this, marriage is here. So marriage ही दिख रही है यहाँ पे। मेरे को, मुझे लग भी रहा था क्योंकि एस ऑफ पेंटिकल्स का, एस ऑफ कप्स का कार्ड है, लव का कार्ड था, लव बिगिंस, ठीक है। So bottom of the deck is chariot. Someone is coming in your life guys, जो आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, जो आपसे शादी करना चाहते हैं, ओके। सो ये कौन सा कार्ड है, I don't know, uh, कोई दिख रहा है मुझे, स्ट्रेंथ, ओके। सो स्ट्रेंथ बना के रखिए गाइस, कोई भी सिचुएशन आज हो सकती है।
मिडिल एनर्जीज पहले देख लेते हैं हम। ओके, टावर अनएक्सपेक्टेडली गाइस, ये फुल मून आपकी लाइफ में ना बहुत सारे चेंजेस अनएक्सपेक्टेडली लेकर आने वाला है। जो भी आपने अभी तक पेशेंस रखा है ना, उसका रिवॉर्ड आपको दिया जाएगा। अनएक्सपेक्टेडली आपकी लाइफ में ट्रैवल लिखा हुआ है। आने वाले टाइम में आप कहीं पे ट्रैवल करते हुए दिख रहे हो, कहीं पे घूमने जा सकते हो कि ये खुशियाँ आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही हैं। फादर ऑफ कप्स है, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हुए दिख रहे हो आने वाले टाइम में, बहुत ज़्यादा लविंग केयरिंग एनर्जीज आपके अंदर आने वाली है, ठीक है। या ये सब चीज़ें गाइस आपकी लाइफ में, ये भी हो सकता है कि आपकी लाइफ में आ, कोई पर्सन आ जाए, पर्सन वाटर साइन के पर्सन हो सकते हैं, ठीक है, Cancer, Scorpio, Pisces, sun, moon, rising and north node में उनके हो सकता है। सो फादर ऑफ कप्स है यहाँ पे आपकी लाइफ में न्यू लव आते हुए दिख रहा है, या फिर आप जिनसे प्यार करते हो ना वही पर्सन, बट यस आपके माइंड में थोड़ी कंफ्यूजन दिख रही है, उस या तो उनके माइंड में कंफ्यूजन थी या आपके माइंड में कंफ्यूजन थी। Two of swords and two of pentacles. सबसे पहली बात वो पर्सन कंफ्यूज हैं या फिर आप कंफ्यूज हो कि आपकी शादी होगी या नहीं इस पर्सन से, यस आपको करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, आपकी फैमिली मानेगी या नहीं मानेगी, ठीक है, आपके इस पर्सन के साथ कुछ हो सकता है या नहीं हो सकता। या गाइस आप अपनी लाइफ में अगर लव लाइफ को साइड कर दे तो आप अपनी लाइफ में ही कंफ्यूज हो कि आपको क्या करना चाहिए, आप बहुत ज़्यादा जगलिंग कर रहे हो दो ऑप्शंस में। लाइक uh, आपकी लाइफ में आप बहुत ज़्यादा बिजी हो, ठीक है, अपनी लाइफ में लाइफ में बहुत बिजी दिख रहे हो यहाँ पे आप। एंड एट ऑफ कप्स है यहाँ पे, ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में ये भी दिख रहा है कि आपकी लाइफ में आप मूव ऑन करने की भी सिचुएशन में हो, मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हो कि यस मुझे इस सिचुएशन से आगे बढ़ना है, बट आप नहीं कर पा रहे हो कि आपके यहाँ पे दो पेजेस आए हैं तो ऑफ कोर्स न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आते हुए दिख रही हैं आपकी लाइफ में, न्यू बिगनिंग्स आते हुए दिख रही हैं, आप न्यू बिगनिंग्स को अट्रैक्ट करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा पैशनेट हो हर एक सिचुएशन, आपको मनी चाहिए गाइस, मुझे ऐसा लग रहा है, पता नहीं वैसे तो किसी कोई भी ऐसा पर्सन नहीं है अभी इस लाइफ इस दुनिया में जिसको मनी नहीं चाहिए, जिसको मनी से प्यार नहीं है, बट यस यही है कि यस आप लोग की लाइफ में और भी आपको अभी ये हो गया कि मुझे चाहिए तो चाहिए, जैसे बच्चा माँगता है ना बचपन में कि यस मुझे ये चाहिए तो चाहिए, ओके, वैसे ही पेजेस होते हैं। स्टूडेंट लाइफ में हो आप अपनी, ठीक है, मनी वाइज अच्छा कमा रहे हो, मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि यस कुछ ना कुछ अर्न करना करने लगोगे या कर रहे हो, ओके। फोर ऑफ वॉन्ड्स है, मैरिज, कमिटमेंट, ठीक है, ये सब चीज़ें दिख रही है यहाँ पे, स्टेबिलिटी आते हुए दिख रही है आपकी लाइफ में। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हो तो आपको कमिटमेंट मिल सकती है, आपकी डेस्टिन डेस्टिनी में ही ऐसा लिखा हुआ था। व्हील ऑफ फॉर्चून है गाइस, सी this, wow बहुत अच्छा कार्ड लगता है मुझे तो ये, लाइक किस्मत का पहिया है ये, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे मून है यहाँ पे इसके, एंड यहाँ पे नीचे सन है। सो, यहाँ पे सी this owl है, आउल फिगर मीन्स विजडम का ही साइन होता है।
नॉलेज गेन करते हुए दिख रहे हो आप लोग बहुत ज़्यादा, ठीक है। मैरिज कमिटमेंट की तरफ बढ़ते हुए दिख रहे हो। यहाँ पे ऐसा लगे कि ज-, जैसे सन की किरणें बाहर जा रही हैं, ठीक है। एंड फोर ऑफ वॉन्ड्स है यहाँ पे, एंड चैरियट है, कहीं पे अनएक्सपेक्टेडली कहीं पे ट्रैवल दिख रहा है, या फिर कोई ट्रैवल करके आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है, ठीक है। आपके साथ न्यू बिगिनिंग्स चाहता है वो पर्सन। एंड अगर आपके कैरियर में देखें तो गाइस आपकी डेस्टिनी में जो लिखा हुआ है ना वो होने वाला है अब इस टाइम पे, आने वाले टाइम पे। एंड स्टेबिलिटी आते हुए दिख रही है आपकी लाइफ में, ओके। आपके कैरियर में स्टेबल, स्टेबल होता हुआ दिख रहा है आपका कैरियर। कुछ ऐसा लगेगा कि यस अगर मेरे को इतना अमाउंट आना है तो आना ही है। सो कोई, कोई जॉब मिल सकती है ऐसी। आप दो जॉब्स में कंफ्यूज हो सकते हो, आपके पास दो ऑप्शंस आ सकती हैं, ठीक है। आपको पिक करना है कि आपको ये पिक करनी है, ये, ये पिक करना है, ठीक है। सो आपकी विश है वो। सो यहाँ से देख लेते हैं guys, wow, man holding a coin. So यहाँ सबसे पहले किंग आया था एंड यहाँ से भी सबसे पहले किंग ही आया है गाइस। तो आपकी लाइफ में कोई पर्सन है जो money wise and emotionally wise आपको, अ, हर त-, तरह से सेटिस्फाई करना चाहते हैं, ओके, अपने साथ रखना चाहते हैं, आपको कमिटमेंट दे सकते हैं आने वाले टाइम में। या अगर आपके पास कोई भी पर्सन नहीं है तो गाइज आपकी लाइफ में आपकी मैरिज फिक्स हो सकती है आने वाले टाइम में, ओके, आपको ये खुशियाँ मिल सकती हैं। मुझे पता नहीं क्यों ये रीडिंग ना तीन महीने के बाद होते हुए दिख रही है आपके लिए। थ्री मंथ्स का वेट करना पड़ेगा आपको, ठीक है। अ, उस टाइम तक आपकी लाइफ में आपका मैरिज रोका वगैरह हो सकता है, ठीक है, या फिर कोई रिश्ता आपको ढूंढ जाए, मिल जाए, जैसा आपकी विश हो वैसा ही, ठीक है। फोर चक्रा आर्केंजल रेफियल है यहाँ पे, आपका हार्ट चक्रा ओपन होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। दिल के दरवाजे खुलते हुए दिख रहे हैं गाइज, ओके आपके। एंड आप अपने दिल से ही हर किसी से प्यार करने वाले हो एंड ऑल्सो इमोशन शो करने वाले हो, अपना दिल खोल के रख देना चाहते हो हर किसी के सामने। एंड एक्शन है, या फिर आप जिससे प्यार करते हो उसके सामने, ओके, एक्शन। सो आप एक्शन लेते हुए दिख रहे हो, ठीक है। किस सिचुएशन में, अगर आप कैरियर में हो तो गाइस कैरियर में बहुत अच्छा दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। मनी वाइज बहुत अच्छा दिख रहा है, पेंटिकली वाइज आपकी लाइफ में बहुत पैसा आता हुआ दिख रहा है, आपका बिजनेस है तो बहुत हाई लेवल पे जाने वाला है, ओके। सी दिस, यहाँ पे फिर से व्हील ऑफ फॉर्चून आ चुका है guys, strategy, wow, anxiety, and last one is wow, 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 wow. So amazing, amazing, amazing. So यहाँ पे वर्ल्ड कार्ड गाइस, wow, and यहाँ पे गाइस वर्ल्ड कार्ड गाइस, ऐसे मुझे ना कभी कभी फीलिंग आती है किसी किसी की रीडिंग देखकर, ठीक है। सो आज मुझे वो फीलिंग आ रही है, ठीक है। सो वर्ल्ड कार्ड है यहाँ पे, लॉन्ग डिस्टेंस दिख रहा है। I don't know why but मैं खुशियों के बारे में सोच रही थी, खुशियों की रीडिंग कर रही थी, क्या हैप्पीनेस आ रही है आपकी लाइफ में। हर एक सिचुएशंस के सिचुएशन के लिए मैं रीडिंग देख रही हूँ, बट यहाँ पे क्या आया, सारी रीडिंग ही आपकी लव के ऊपर आ गई, आपके प्यार के ऊपर आ गई, आपके लव रिलेशनशिप से रिलेटेड आ गई है। एंड कैरियर भी आया है यस, बट उतना नहीं आ पाया है, बट जैसे ये आया है। एंड ऑल्सो आपकी हेल्थ के लिए मैं आपको कहूँगी आपका हार्ट का ख्याल रखिए, मतलब ज़्यादा इमोशनल बैगेज नहीं रखना है अपने अंदर, ठीक है। एंड ऑल्सो एंग्जाइटी फील नहीं करनी है, डिप्रेशन में नहीं जाना है, ठीक है। लाइक जैसे अगर आपको माइग्रेन वगैरह की प्रॉब्लम है या ऐसा कुछ है, सिर दर्द करना जल्दी हो जाता है, सो इन सब चीज़ों से ओवर थिंकिंग करना, इन सब चीज़ों से बाहर निकली ओके, नहीं तो ये सब चीज़ें आपको फ्यूचर में जाकर बेनिफिट नहीं करते हुए दिखाई दे रही हैं, ठीक है। मतलब आपको कोई बेनिफिट नहीं होने वाला इन सब सिचुएशन से, आपको आगे बढ़ना चाहिए भूल कर इन सब चीज़ों को, एंड अपने आप को कंट्रोल करना चाहिए, अपने इमोशंस के ऊपर कंट्रोल करना चाहिए, ओके। वर्ल्ड कार्ड है गाइस यहाँ पे आपकी लाइफ में यूनिवर्स की तरफ से कुछ ऐसा कुछ होने वाला है जो आपकी आपने सोचा नहीं होगा, आपके डेस्टिन्ड है कुछ होने वाला, ठीक है। आपकी लाइफ में कुछ ऐसा होने वाला है जो डेस्टिन्ड है आपके लिए, ठीक है, जो होना ही था, ओके, ऐसा कुछ होने वाला है। लाइक यहाँ पे see this king of pentacle सबसे पहले वो अपना हार्ट ओपन कर रहा है, यहाँ पे स्टोरी दिख रही है, ओके। क्वीन की तरफ जाने के लिए उसको स्टोरी चाहिए, ओके, लाइक सॉरी उसको बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी अपनी लाइफ में। सी दिस, यहाँ पे अपने उसने हार्ट खोला, ओपन किया आपकी तरफ, ठीक है। आपको हर एक बात बताई कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं, लाइक uh, क्या चाहते हैं वो आपके साथ, मैरिज चाहते हैं, कमिटमेंट चाहते हैं, ठीक है। देन उन्होंने एक्शन लिया, ठीक है, उन्होंने एक्शन लिया आपकी तरफ, थोड़ा डरे भी गाइज वो, ठीक है, कि यस आप उनको ठुकरा तो नहीं दोगे, फ्यूचर में कुछ कह तो नहीं दोगे कि मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा साथ ये वो, ठीक है। देन गाइस यूनिवर्स की तरफ से स्ट्रेटजी बनाई गई कि आप दोनों को कैसे मिलवाया जाए। आप तो वो पर्सन एक्शन लेना चाहते हैं बट यस एंग्जाइटी फील कर रहे हैं, तो आप उनको यस कहोगे या नो, ठीक है। अगर आपने नो कह दिया तो क्या होगा, ठीक है। सो यूनिवर्स ने ऐसा खेल रचा कि यस आप दोनों को साथ लाया ही जाएगा इन द फ्यूचर, ठीक है। I don't know why ये किससे रेजोनेट होने वाली है रीडिंग गाइस, बट यस बहुत ही ज़्यादा मस्त रीडिंग आई है आपके लिए, बहुत ज़्यादा like I am so feeling so happy कि आपकी रीडिंग इतनी अच्छी आई है, ठीक है। uh, जैसे कहते हैं ना सेवन हेवन तक जा रही हूँ, ठीक है, मैं यूनिवर्स की तरफ मेरी खिंची चली जा रही हूँ, ठीक है, ऐसा फील हो रहा है मुझे। सो, यहाँ पे गाइस देख लेते हैं और आपके लिए टैरो के थ्रू, वो भी टैरो ही था बट यस ये अनदर टैरो कार्ड्स हैं। मुझे था कि यस मुझे कंफर्मेशन चाहिए कि यस ये होने वाला है या नहीं। सो यस जजमेंट तो मिलने ही वाली है गाइस। मैजिशियन आ चुका है यहाँ पे, मैनिफेस्टेशंस करते हुए दिख रहे हो आप अपनी लाइफ में, ठीक है।
एट ऑफ स्वॉर्ड्स, स्टकनेस से बाहर निकलते हुए दिख रहे हो, ये खुशियाँ आपकी लाइफ में आ रही हैं। ओके, अकेलापन जो आप फील कर रहे थे ना, सीधे से यहाँ पे चैरियट है, यहाँ पे चैरियट आ ही चुका है। So last one is, so emperor is here. So यहाँ तो आपके फादर की तरफ से कुछ हो सकता है रिश्ते के लिए। And wish fulfilment, see this, आपकी लाइफ में आपकी विशेस फुलफिल की जा रही हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे जो दो कार्ड गिरे थे मेरे से वो किंग एंड क्वीन थे। ये रीडिंग में ना कल भी आए थे आई थिंक, या परसों, ऐसे ही थे इनकी सिचुएशन किंग एंड क्वीन की, ठीक है। एक तो है बहुत ज़्यादा अड़ियल, गुस्से वाली, क्लियर कट बात करने वाली, गाली भी दे देती है, ठीक है। ऐसा चाहे बॉय है चाहे गर्ल, जिसमें फेमिनाइन एनर्जीज है उसकी एनर्जीज है ये, गाली वगैरह भी दे देना, ठीक है। एंड गुस्सा बहुत ज़्यादा है अंदर, ठीक है। एंड ऑल्सो अड़ियल ईगो है अंदर, ठीक है। एंड बट ऑल्सो इंट्यूटिव है, ठीक है, अंदर से सॉफ्ट है। बट ये जो किंग है ना, इसके अंदर पैशन भरा हुआ है, प्यार भरा हुआ है, ठीक है। इस किंग के अंदर पैशनेट है हर एक चीज़ के लिए, ग्रोथ चाहिए इसको अपनी लाइफ में। एंड ऑल्सो गाइज ये किंग गाइज अपनी लाइफ में सक्सेसफुल है, ठीक है, इसके पास कोई अथॉरिटी पोजीशन है। सो ये सब चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे गाइज एम्परर आया है तो ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में, अ, जो आपके फादर इंपॉर्टेंट होते हैं या आपके पर्सन ही एम्परर की सिचुएशन में दिख रहे हैं, ओके। एंड ऑल्सो जजमेंट है, जजमेंट मिलने वाली है गाइस आपको, कि आपकी लाइफ में यही खुशियाँ आ रही है कि जजमेंट मिलने वाली है। मैजिशियन है आपको अपनी लाइफ में, मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हो आप किसी को अपनी लाइफ में, एंड या फिर आप अपने कैरियर को मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। एट ऑफ स्वॉर्ड्स है, आप अपनी लाइफ में, अ, बहुत सारा स्टकनेस से बाहर निकलने वाले हो। अगर आप बहुत ज़्यादा स्टक थे पहले फ्यूचर पास्ट में, बट फ्यूचर में, in the future guys you are not feeling stuck, okay. आप बहुत ज़्यादा हैप्पी फील करने वाले हो, अकेलेपन से बाहर निकलने वाले हो। अगर आप बहुत ज़्यादा अकेला फील कर रहे थे, if you are feeling alone guys, so आप इस चीज़ से बाहर निकलते हुए दिख रहे हो, ठीक है। एंड ऑल्सो चैरियट है यहाँ पे, ऑफ कोर्स आप कहीं पर ट्रैवल करते हुए दिख रहे हो, ओके, ट्रैवलिंग यहाँ पे दिख रही है। एंड ऑल्सो आपका एरीज साइन हो सकता है, कैंसर साइन हो सकता है, जेमिनाई, सेजिटेरियस, यहाँ पे चार मेजर अरकानास हैं, पांच sorry. Wow, something major is happening in your life guys in the future. And king and queen भी आए हैं, see this, Gemini, Sagittarius, Virgo, Cancer and Aries. So ये sun moon rising and north node में हो सकते हैं आपके ये साइंस, ओके। सो यहाँ से गाइस बॉटम ऑफ डेक क्या है आपके लिए, नाइन ऑफ कप्स, ओके। आपकी लाइफ में न्यू बिगिनिंग्स आ रही हैं, खुशियाँ आ रही हैं गाइस, ओके। जो आपकी विश थी वही फुलफिल होने वाली है, ओके। सो यहाँ पे आपकी विश फुलफिलमेंट भी होते हुए दिख रही है। सो यहाँ से सिर्फ आपके लिए एक मैसेज लूंगी मैं, लास्ट मैसेज, ओके।
सो, आपको एंजल स्पिरिट गाइड्स क्या बताना चाहते हैं? Wow, focus intention guys. Okay, so आपको बोला जा रहा है फोकस इंटेंशन रखिए ओके अपनी लाइफ में अपनी। एंड ऑल्सो आपको बोला जा रहा है कि think about what you desire, उसके बारे में सोचिए जिसके बारे में आप डिजायर रखते हो, ठीक है, आपकी इच्छा है जिसके बारे में, उसके बारे में सोचिए ज़्यादा। Okay, set your sights high. So अपनी साइट्स को हाई रखिए, अपनी थिंकिंग को हाई रखिए स्टैंडर्ड की, ठीक है। एक्सपेक्ट करिए best possible outcome. So expect कर सकते हो आप लोग, ठीक है, आने वाले टाइम में best possible outcome. Okay, and आपकी लाइफ में फोकस इंटेंशन रखना बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज। ओके, सो यहाँ से देख लेते हैं आपकी लाइफ में आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग होने वाले गाइज, साइकिक इंसाइट है, आपकी थर्ड आई ओपन होने वाला है। ओके, आपको सच्चाई सामने आपके आने वाली है। अगर आपको सच नहीं पता था आने वाले टाइम में सच्चाई आपके सामने आ जाएगी। फॉलो करिए अपनी इंट्यूशन को। ओके, ये बोला जा रहा है आपको अपनी इंट्यूशन को फॉलो करिए एंड आपको सब कुछ मिल जाएगा। ओके, सो गाइज अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना गाइज। अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव, राधे राधे। एंड अगर आप लोग गाइज इंस्टाग्राम पे हो तो वहाँ पे फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में है लिंक। ओके, टाइम्स टाइम्स के जस्ट अबव। अगर आप वहाँ पे रीडिंग लेना चाहते हो तो वहाँ पे डीएम कर सकते हो। ओके, पर्सनल रीडिंग अगर आपको बुक करवानी है। एंड अगर आप वहाँ पे नहीं हो तो कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो ओके मुझे कि आपको रीडिंग चाहिए। ओके, सो गाइज अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, bye. So hello my beautiful souls, welcome to my channel People Tarot. So guys कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे हो और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ, आपकी लाइफ में कौन सी खुशियाँ आने वाली हैं, कौन सी ब्लेसिंग्स को आप अट्रैक्ट कर रहे हो जिनके थ्रू आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आते हुए दिख रही है। ओके सो गाइज अगर आपके नेम के इनिशियल्स इनमें से हैं, आपको आपने देख लिए होंगे। ओके सो अगर आपके नेम के इनिशियल्स इनमें से हैं तो आप सेकंड पाइल पिक किए होंगे। ओके एंड ऑल्सो अगर आपने ट्रियम कार्ड को पिक किया है तो गाइज आपके लिए थी सेकंड पाइल। ओके सो देख लेते हैं आपकी रीडिंग में क्या आता है। सो गाइज अगर आपने ट्रियम कार्ड को पिक किया था तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप कहीं पे विक्ट्री हासिल करते हुए दिख रहे हो, ठीक है, कहीं पे ट्रैवल भी करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। एंड यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लर्टी नेचर भी दिख रहा है आपका। ओके सो यहाँ पे ये तीन चार चीज़ें दिख रही हैं पहले से ही, ठीक है। सो यहाँ तो आपकी तरफ आपको जीत हासिल हो सकती है अगर आप किसी काम में लगे हुए वहाँ पे आपको आपकी विश फुलफिल हो सकती है, आपकी जीत हासिल कर सकते हो, ठीक है। आप अब मुझे तो यहाँ पे हॉर्स भी दिख रहा है, कई कई लोगों के पास तो हॉर्स भी है। ओके, बहुत कम लोगों के पास है, या फिर हॉर्स से रिलेटेड कुछ हो सकता है।
या आप लोग हॉर्स ईयर में, आप चाइनीज़ जो हॉर्स ईयर है ना, वहाँ पे आप, उसमें आपका बर्थ हुआ होगा, ओके। या वो ईयर्स आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। यहाँ गाइज आपको, आपके लिए सेवन नंबर इम्पॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। विक्ट्री आपकी तरफ आते हुए दिख रही है यहाँ पे। सो टैरो के थ्रू आपके लिए क्या आ रहा है, आज हम ये टैरो का एक टैरो डेक यूज करेंगे, ओके। सो आपकी लाइफ में कौन सी खुशियाँ आते हुए दिख रही हैं, क्या अट्रैक्ट कर रहे हो आप लोग? सबसे पहले mother of pentacles, nice. Three of cups, celebration, wow. Three of pentacles, see this guys, three of cups and three of pentacles. Ten of cups, nice. Son of swords, page of swords की सिचुएशन दिखाता है। एट ऑफ वॉन्ड्स, आप लोग कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस साइन के हो सकते हो, वैसे तो सारे के सारे साइंस ही आ चुके हैं यहाँ पे। टॉरस होगा, कैप्रिकॉर्न आपका सन मून राइजिंग में हो सकता है, Cancer, Scorpio, Pisces, okay, Aries, Leo, Sag and also Gemini, Libra, Aquarius, सभी के सभी साइंस आ चुके हैं। Bottom of the deck son of wands, okay, page of wands का कार्ड होता है ये, middle energies, two of pentacles, nice. कौन सी खुशियाँ आप अट्रैक्ट कर रहे हो गाइस, यहाँ पे क्या आया है आपके लिए? सबसे पहली बात, आप लोग अपनी लाइफ में इंडिपेंडेंट फील करने वाले हो कि मदरली केयरिंग नेचर आप दिखाने वाले हो लोगों को अपना, चाहे आप बॉय हो, आपके अंदर भी फेमिनाइन एनर्जीज हैं। लाइक आप बहुत ज़्यादा, ऐसा नहीं कि ईगो में, जैसे फादर होते हैं ना, गुस्से में रहना, ठीक है, हर टाइम प्यार करते हैं बट यस दिखाते नहीं, शो नहीं करते। बट मदर कैसे होते हैं कि वो शो करती है कि यस वो हमें प्यार करती है, ठीक है। सो वो फेमिनाइन एनर्जीज होती हैं, तो आप उन फेमिनाइन एनर्जीज में हो सकते हो, ठीक है। स्टेबिलिटी फील करने वाले हो गाइस, आपको लगेगा कि यस आप कुछ कर रहे हो अपनी लाइफ में, ठीक है, मनी वाइज, ओके। एंड यहाँ पे है guys three of cups, okay. Three of cups का कार्ड गाइस आपको यही दिखाता है कि आप अपनी लाइफ में सेलिब्रेशन फील करने वाले हो, ओके। खुशियाँ आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही हैं। आप किसी की मैरिज में जा सकते हो, किसी की बर्थडे पार्टी, ऐसे कोई सेलिब्रेशंस में जा सकते हो, आप हिस्सा बन सकते हो आने वाले टाइम में। सो ट्वेंटी डेज़ का टाइम दिख रहा है आपके लिए। फर्स्ट पाइल के लिए तो थ्री मंथ्स का टाइम दिख रहा था मुझे यहाँ पे, बट ये सेकंड पाइल आपके लिए ट्वेंटी डेज़ का ही टाइम है इस रीडिंग के लिए, ओके। सो आपकी लाइफ में कोई ना कोई सेलिब्रेशन आ सकता है, कहीं शादी अटेंड करने जा सकते हो, कोई रस, आ, कोई रिसेप्शन हो सकता है, किसी का बर्थडे सेलिब्रेशन हो सकता है, ठीक है, चाहे छोटा सा ही हो बट ये सेलिब्रेट कर सकते हो किसी सिचुएशन को।
And three of pentacles है, लाइक आप अपनी लाइफ में कोई ना कोई बिजनेस कैरियर में भी लगे हुए हो तो गाइस वहाँ पे भी आपको सक्सेस मिलते हुए दिख रहा है। Okay, and ten of pentacles है ऑल्सो गाइस, ये भी दिख रहा है कि आप अपनी लाइफ में गाइस अपनी फैमिली के ऊपर फोकस करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। आपकी फैमिली गाइस, आपकी फैमिली में बहुत सारी खुशियां आते हुए दिख रही हैं। टेन ऑफ कप्स है तो ऑफ कोर्स अब हैप्पीनेस आते हुए दिख रही है। हर एक चीज़ जिसके पास हो गाइस वो कप्स की सिचुएशन में आ जाता है, इमोशनली हैप्पी। ओके, आप इमोशनली फुलफिल फील करने वाले हो, ठीक है, फुलफिल्ड फील करने वाले हो। ओके, एंड गाइस आपकी लाइफ में बहुत तेज़ी से कुछ अपॉर्चुनिटीज आते हुए दिख रही हैं। ओके, बहुत फास्ट वे में आपको कोई ना कोई चीज़ के बारे में जानकारी मिल सकती है। एंड ऑल्सो गाइस यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है eight of pent eight of wands है यहाँ पे। ऑफ कोर्स आप अपनी लाइफ में गाइस, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अपनी लाइफ में आपकी तरफ कोई ना कोई मैसेजेस कॉल्स आप रिसीव कर सकते हो आने वाले टाइम में, ठीक है। एंड यहाँ पे मुझे मैसेजेस कॉल्स इसलिए दिख रहा है because यहाँ पे एट ऑफ वॉन्ड्स है, आपकी तरफ बहुत फास्ट वे में आ रही हैं ये सब चीज़ें। ओके, ऐसा नहीं कि बहुत स्लो है, बहुत फास्ट वे में फैमिली में सेलिब्रेशन सेलिब्रेशन का में पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। आप आपकी लाइफ में सेलिब्रेट सेलिब्रेशन आ सकता है। I don't know why, celebration celebration celebration. So ये वर्ड गाइस बहुत ज़्यादा की वर्ड बन चुका है आपकी रीडिंग के लिए। ओके, सो यहाँ पे eight of seven of pentacles and nine of cups. आपकी लाइफ में अगर आपने पेशेंस रखा रखा था, ठीक है, आप अपनी मनी के ऊपर वर्क कर रहे थे, आप पेशेंस रख के बैठे हो कि यस अब ये होगा अब ये होगा, तो इस डोंट वरी, आप अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे हो, ठीक है। आप अपनी लाइफ में इसका फ्रूटफुल रिजल्ट देखने को मिलेगा आपको। ओके, नाइन ऑफ कप्स है यहाँ पे, ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में आपकी विश फुलफिल की जाएगी, आपकी जो भी विश थी उसको फुलफिल किया जाएगा यूनिवर्स की तरफ से। एंड सन ऑफ वॉन्ड्स है यहाँ पे, ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में गाइस आप फ्लर्टी नेचर, मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बोला था ना ट्रायम्फ को देखकर ही कि आप फ्लर्टी नेचर आपका होता हुआ दिख रहा है। या कोई पर्सन आपकी लाइफ में आ सकता है, आपको प्रपोज कर सकता है जो फ्लर्टी नेचर उसका हो, ठीक है। एंड टू ऑफ पेंटिकल्स है गाइस यहाँ पे, तो यहाँ पे बिजीनेस भी दिख रही है, बिजी रहने वाले हो आप आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा। ओके, अपनी लाइफ में बिजीनेस दिख रही है। टॉरस हो गए, कैप्रिकॉर्न साइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। Okay, and also Cancer, Scorpio, Pisces, वैसे तो सभी के सभी साइंस हैं, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius. तो जो भी आपका साइन है आपके sun, moon, rising and north node में, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपका असेंडेंट एंड आपका जो राइजिंग है, असेंडेंट ही बोलते हैं उसको, एंड ऑल्सो आपका मून साइन गाइस, ये दो साइंस ऐसे हैं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। असेंडेंट आपकी बॉडी है, मून आपका मन है, ठीक है। सो ऑफ कोर्स बॉडी और मन का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, सो यहाँ से देख लेते हैं गाइज और क्या आपके लिए आ रहा है।
क्या अट्रैक्ट करते हुए दिख रहे हो गाइस आप अपनी लाइफ में? Man holding a coin, okay. So कोई पर्सन आ सकते हैं गाइस अ साइन के, टॉरस हो गए, कैप्रिकॉन गाइस, जो आपकी लाइफ में आ सकते हैं। एंड सी दिस, यहाँ पे mother of pentacles and father of pentacles है ये, ओके। सो ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में आपके कपल आ सकते हैं, आपके पर्सन आ सकते हैं। एंड ऑल्सो मैंने आपको बताया भी कि आप अपनी लाइफ में मनी अट्रैक्ट करते हुए दिख रहे हो आप इस टाइम पे, ओके। सो यहाँ पे सिक्स चक्र आर्केंजल मेटाट्रॉन, फोर चक्र आर्केंजल रेफियाल। आप अपने इंट्यूशन के ऊपर भी वर्क करते हुए दिख रहे हो गाइस, यहाँ पे आपकी इंट्यूशन वर्क करते हुए दिख रही है, ठीक है। एंड ऑल्सो थर्ड आई चक्र आपका ओपन है, ठीक है। सो यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपकी लाइफ में फोर चक्रा आर्केंजल रेफियल, आप अपने हर चक्रा को भी ओपन करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। अपने दिल के दरवाजे खोलते हुए दिख रहे हो, ठीक है। सो लोगों के लिए ऑफ कोर्स मैंने क्या बोला था स्टार्टिंग में, विक्ट्री, एंड विक्ट्री का ही कार्ड आ चुका है। मैंने आपको बोला केयरिंग कनेक्शन लव में, बिकॉज यहाँ पे king of pentacles and queen of pentacles दोनों ही आ चुके हैं डिफरेंट डेक से, तो ऑफ कोर्स कपल भी बन गया, तो ऑफ कोर्स केयरिंग कनेक्शन तो होगा ही गाइज, ओके। सो केयर करोगे आप एक दूसरे के आने वाले टाइम में आपको ये खुशियाँ मिल सकती हैं आपकी लाइफ में गाइज। आपको गिफ्टी नेचर देने, गिफ्ट्स देने वाले पर्सन अगर पसंद है तो आपके पर्सन गिफ्टी नेचर है आपके पर्सन को, ओके। एंड हॉस्पिटैलिटीज है यहाँ पे आपकी लाइफ में, मनी सॉरी आपको आप कहा जा रहा है कि आपको लड़ाई झगड़े से दूर रहना है, अगर होता भी है उससे दूर हो जाइए, शांत रहिए, रिलैक्स रहिए, ठीक है। आपकी लाइफ में आप लोग बहुत अच्छे से आ, आने वाला टाइम बिता सकते हो, ठीक है, अगर आप फाइट से दूर रहो, ठीक है। एंड नेगेटिव थिंकिंग ना करो, ठीक है। एंड ऑल्सो यहाँ पे विक्ट्री, विक्ट्री तो गाइस मैंने आपको बोला ही है, ओके, कि आपकी लाइफ में विक्ट्री आने वाली है, आपकी लाइफ में खुशियाँ आने वाली हैं, आपकी लाइफ में अबंडेंस आने वाली है, ओके। आपकी इंट्यूशन के ऊपर फोकस करिए गाइस, जो भी वो बोलती है उसके ऊपर फोकस करिए एंड वही करिए जो वो बोलती है आपकी इंट्यूशन, बिकॉज वही गाइस आप हो, जो आपकी इंट्यूशन है ना वो आप हो के जो आपके अंदर से अंतरात्मा आपकी बोल रही है। सो, यहाँ पे फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स है, ओके। सो फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स देखने को मिल सकते हैं गाइस यहाँ पे, ठीक है। आने वाले टाइम में अगर आपकी लाइफ में अभी फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स दिख रहे हैं, आने वाले टाइम में आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स आ सकती हैं, तभी तो विक्ट्री आया है ना गाइस, ठीक है। विक्ट्री मिलते हुए दिख रही है आपको, ओके, आने वाले टाइम में। सो, इसके थ्रू देख लेते हैं टैरो के थ्रू आपकी लाइफ में क्या आ सकता है, कौन सी खुशियाँ आ रही हैं आपकी लाइफ में, कौन सी ब्लेसिंग्स आप अट्रैक्ट करते हुए दिख रहे हो। सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स, धोखे से बचने वाले हो, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कोई पर्सन आपसे धोखा कर रहा है, ठीक है, सो उस पर्सन से आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो गाइज यहाँ पे। एंड ओके, दो कार्ड है guys, wow, the sun and the world card.
Sun, the world and three more cards. Busy तो गाइस रहने वाले हो आप लोग, ठीक है, आने वाले टाइम में बिजी हो गए बहुत ज़्यादा, बट यस ये बिजीनेस ही आपकी लाइफ में खुशियाँ लेकर आने वाली है, आपको आज़ाद करने वाली है। अगर आपको फ्रीडम चाहिए तो ऑफ कोर्स आपको आज़ादी मिल सकती है आने वाले टाइम में, ठीक है। Bottom of deck is five of wands. तो गाइस यहाँ पे कंपटीशन दिख रहा है, ठीक है, आप किसी फील्ड में हो उसमें कंपटीशन तो दिख ही रहा है, ओके। सो आपको बोला जाए कि अपनी तरफ से हार्डवर्क करिए, आपको वो चीज़ दी जाएगी यूनिवर्स की तरफ से। इसके बाद गाइस सिक्स ऑफ वॉन्ड्स ही होता है, तो वहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि आप अपनी लाइफ में, आपकी लाइफ में और न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, ठीक है, उसके ऊपर फोकस करिए। एंड ऑल्सो जो कर रहे हो वो भी करते जाइए, बिकॉज कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है, यहाँ पे। एंड जो भी सिचुएशन में आप लगे हुए हो, चाहे लव है, <laughs> अगर कोई आपके, आप किसी पर्सन के साथ हो तो गाइज डोंट वरी, वो पर्सन के पीछे और भी लोग हैं, ठीक है, कंपटीशन यहाँ पे है, या ये पर्सन आपकी फीलिंग्स हो सकती है एंड ऑल्सो गाइज आपके पर्सन की फीलिंग्स भी हो सकती हैं, ओके। आप लोगों को लग रहा है कि आपकी लाइफ में सब कुछ खत्म हो चुका है, ठीक है, आपको धोखा दी, दिया जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से, आपको धोखा मिल रहा है, ठीक है, यूनिवर्स की तरफ से। सो डोंट वरी गाइज, आपको कोई धोखा नहीं दे, दिया जा रहा है, ठीक है, यूनिवर्स ने आपकी किस्मत में ही ऐसा लिखा था, ठीक है। आपको टेंशन नहीं लेनी है, आपकी लाइफ में सब कुछ सही हो जाएगा, बिकॉज यहाँ पे है टेन ऑफ स्वॉर्ड्स, खत्म हो गया गाइस जो भी होना था, ठीक है। अब न्यू बिगनिंग्स आने को है आपकी लाइफ में, ठीक है, न्यू बिगनिंग्स आना चाहती हैं आपकी लाइफ में। एंड ऑल्सो अगर आपको लगता है कि आपको किसी ने धोखा दिया तो उससे आगे बढ़िए, ठीक है। अगर किसी ने दे दिया तो गाइस वो सिचुएशंस को भूल कर आगे बढ़िए, ठीक है, मूव ऑन करिए एंड खुशियाँ देखिए अपने, ठीक है, कहाँ आपकी खुशियाँ। एंड फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स भी है यहाँ पे, ओके। सो यहाँ पे भी गाइस मनी, सॉरी, आपकी लाइफ में यहाँ पे भी गाइस खुशियाँ आपकी यहाँ पे क्या दिख रही हैं मुझे यहाँ पे कि यस आप लोग ना लड़ाई झगड़े से दूर होकर आगे बढ़ रहे हो, अब उन सब लोगों को पीछे छोड़ दिया आपने, ठीक है, अब आप आगे बढ़ रहे हो कि यस मेरी तरफ कोई ना आए अब, ठीक है। एंड यहाँ पे सन है, खुशियाँ, abundance, new baby, child birth guys, okay, ये सब चीज़ें दिख रही हैं यहाँ पे, ओके। एंड हैप्पीनेस आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही है। द फूल है यहाँ पे, न्यू बिगनिंग्स भी दिख रही हैं, ठीक है। न्यू बिगनिंग्स गाइस आपकी लाइफ में फ्रीडम आ सकती है, ठीक है, आने वाले टाइम में। एंड ऑल्सो आपके पास डॉग है तो गाइस वो बहुत अच्छी बात है, ओके, आपकी लाइफ में वो अबंडेंस लेकर आता हुआ दिख रहा है डॉग ही, ठीक है वो। एंड यहाँ पे वर्ड है, लॉन्ग डिस्टेंस अगर आप रिलेशनशिप में हो तो गाइस बहुत आपको लगेगा कि यस ये ख़त्म हो गया है, इस पर्सन, ये पर्सन आपको धोखा दे रहा है, ठीक है। सो डोंट वरी, आपको क्लैरिटी मिल जाएगी आने वाले टाइम में, ओके। एंड आपकी लाइफ में खुशियाँ अट्रैक्ट कर रहे हो आप लोग, ओके। सो गाइस यहाँ से देख लेते हैं लास्ट कार्ड आपके लिए।
आपके लिए लास्ट कार्ड क्या है यहाँ से, आपके स्पिरिट गाइड्स आपको क्या बताना चाहते हैं, स्पिरिट गाइड्स आपके क्या बताना चाहते हैं आपको इस टाइम पे। सो डिवाइन हीलिंग गाइस, आपकी लाइफ में हीलिंग आ रही है। ऑनर योर सेंसिटिविटी, अगर आप सेंसिटिव हो तो आपकी नई सेंसिटिविटी को ऑर्डर ऑनर करिए। Okay, retreat to recharge and heal. So guys आपको बोला जाए रिट्रीट करो अपने आप को एंड रिचार्ज करो, ओके, अपने आप को एंड हील करो guys. Okay, your light can support others. So guys आपकी जो रोशनी है सपोर्ट करिए दूसरों को। ओके, आपका जो फेमस होना है वो सपोर्ट कर रहा है दूसरे लोगों को, ठीक है। ऑल्सो उनको इनकरेज कर रहा है कि यस वो कुछ कर सकते हैं अपनी लाइफ में, अपने आप को रिचार्ज कर रहे हैं गाइस वो आपके थ्रू। ओके, एंड यहाँ पे है लॉर्ड शिवा। वाओ गाइस, बहुत अच्छी बात है आपकी रीडिंग में लॉर्ड शिवा आए हैं, तो ऑफकोर्स शिव जी आपको कहीं भी गिरने नहीं देने वाले हैं, ठीक है। एंड आपको बोला ट्रांसेंडेंस राइज, आप ऊपर उठिए, ऊंचाई छुइए, ठीक है। एंड ऑनर करिए अपने इनर फोर्स को, स्टेप्स लिए जा रहे हैं आपके लिए, ठीक है। And dance with the universe, dance करिए गाइस यूनिवर्स के साथ आने वाले टाइम में। सो गाइस अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो like this reading and subscribe to my channel, bell icon को दबा देना गाइस। एंड अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो वहाँ पे फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट अबव। एंड अगर आपको पर्सनल पेड रीडिंग बुक करवानी है तो वहीं पे डीएम करना, ओके। एंड अगर आप वहाँ पे नहीं हो कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो, ओके। एंड अपने नोटिफिकेशंस बेल ऑन रखना सो that आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जो भी मैं मैसेज करूँगी आपको। सो गाइज अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव, राधे राधे, बाय।